दोस्तों कि एक बार फिर से Big Boss आर्चना गौतम को घर से बाहर निकाल देंगे? जी हाँ, हर कोई ऐसा क्यूं कहरा है आर्चना ने अब एक बार फिर से ऐसी बड़ी गलती कर दी है कि कहीं Big Boss उसे घर से बाहर न निकाल दें? जी हाँ आपको बता दें कि घर के अंदर एक बार फिर से शीव ठाकरे और अर्चना के बीज इतना बड़ा जगड़ा हो गया है कि कहीं बिग बॉस ने इनको लेकर कोई बड़ा फैसला तो नहीं सुना दिया है आखिर क्या है इसको लेकर बड़ी खबर और शीव ठाकरे और अर्चना दोनों पहले की तरह जगड़ते हुए क्यों नज़रा रहे हैं और इसके पीछे की क्या बड़ी वज़ा है साथी साथ गर के बाकी के सदस्य इस जगड़े को लेकर क्या कहने हैं चलिए आपको बताते हैं लेकिन इससे पहले चैनल पर ने हैं तो सब्सक्राइब कर लें साथ में घंटी के निशान को जरूर दबा दें आपको बता दें कि जैसा कि आप सब जानते हैं कि बिग बॉस सेजन सिक्स्टीन में काफी दिन पहले शिव ठाकरे और अरचना के बीच एक बहुत बड़ा जगड़ा हो गया था जिसमें बिग बॉस ने अरचना को घर से बेगर कर दिया था ऐसे में आज एक बार फिर से कैप्टेंसी का टास्क हो रहा था और कैप्टेंसी का टाक्स जैसे ही खतम हुआ सबी घर वाले बात्रूम की तरफ भागे जिसमें अरचना गौतम और शिव ठाकरे भी शामिल थे लेकिन दोनों को नहाना था इसके चलते दोनों को नहाना था अरचना गौतम और शिव ठाकरे के बीच लड़ाई हो गई शिव ठाकरे ने कहा कि पहले मैं जाऊंगा क्यूंकि मैं पहले यहाँ पर पहुंचा हूँ महीं दूसरी ओर अरचना ने कहा कि नहीं शिव मुझे अभी घर के कई काम करने हैं घर में खाना भी बनाना है इसलिए तुम पहले मुझे जाने दो इस छोटी सी नोक जोक में दोनों के बीच एक बार फिर से जगडा स्टार्ट हो गया और अरचना को शिव ठाकरे ने कहा कि तुम तो घर के अंदर हमेशा लड़ती हुई ही नजराती हो किसी के साब तुम ठीक से बात नहीं कर सकती मुई दूस घर के अंदर शिव ठाकरे और अरचना के बीच इतनी बड़ी लड़ाई ना हो जाए कि एक बार फिर से अरचना शिव का गला पकड़ लें शिव को थपड़ मार दें और बिग बॉस को ये कड़ा फैसला सुनाना पड़े कि अरचना तुम एक बार फिर से घर से बेकर हो ज हराना चाहते हैं लेकिन अब आपको बता दें कि देखना ये होगा कि घर के अंदर अर्चना और शिव आगे कौन-कौन से बड़े-बड़े बवाल करते हुए नजर आते हैं आप इसको लेकर क्या कहना चाहते हैं हमें कमेंट करें और बिग बॉस से जुड़ी हर एक लेटस न्यूज के लिए हमारे चैनल को जरू सब्सक्राइब करें